देसी फेक्ट्स ला रहा है वेर्ड लॉज अफ नॉर्थ कोरिया पहला है लॉज रिगार्डिंग हैर कट्स 2013 में किम जॉंग यूंग ने डिसेड किया है कि नॉर्थ कोरिया के लोग कैसे हैरस्टाइल रखें उसने एक रूल बना दिया कि 28 ओफिशल हैरस्टाइल जो कि नॉर्थ कोरिया के पब्लिक रख सकती है वो गॉर्णमेंट के तरफ से अप्रूप्ट था और बाकी सब हैरस्टाइल वहाँ पे बैन है 10 हैरस्टाइल मेंस के लिए और 18 हैरस्टाइल लेडिस के लिए अगर कोई मैंस पाइक रखना चाता है तो वह वहाँ पे बैन है पर सही माईनों में देखा जाए तो किम जॉंग यूंग वो खुद ये हैरस्टाइल फॉलो नहीं करते क्योंकि उनका हैरस्टाइल उस लिस्ट में नहीं है अगला है गवर्मेंट डिसाइड फू लिफ्स इन दे कैपिटल यह बहुत ही अजीब बात है अगर आप इंडिया में रहते हैं और आपको इंडिया के कैपिटल में शिफ्ट होना है गिम जॉंग यूंग ने यही रूल निकाला ताकि जो भी अमेर आदमी हो वही नेशन के कैपिटल में रहें अगर आप अमेर नहीं है तो आपको वहाँ पे रहने नहीं दिया जाएगा अगला है owning a Bible is illegal नौर्थ कोरिया में Bible खरिदना बैंड है अगर आप अपने पास Bible रखते हैं तो आपको अरेस्ट किया जा सकता है वहाँ के government का ये मानना है ये Bible ये Western culture का प्रतीक है अगर वहाँ के लोग Bible अपनाते हैं तो उसी culture में convert होना चाहेंगे इसलिए वहाँ पे ये ban है एक बार किसी Christian महिला ने Bible बाट रही थी उसे arrest करके executed कर दिया अगला है the three generations of punishment नौर्थ कोरिया में अगर आपने कोई crime किया और आप चेल से भागने की कोशिश किये तो आपकी सजा आपके पूरे परिवाल को मिल सकती है जो कि आपके grandparents, आपके माता-पिता और आपके बच्चों को वहाँ के government सजा देगी ये rule इसलिए बनाया गया है ताकि crime कम हो और अगर crime करे तो वहाँ से भागे नहीं अगला है you have no privacy as a tourist अगर आप North Korea में घुमने की सोच रहे हैं तो वहाँ के rules के बारे में भी चान लीजिए अगर वहाँ पे आप टूरिस्ट बनके जाते हैं तो आप वहाँ पे अकेले नहीं घुम सकते है और उसके लिए बहुत सारे conditions है जैसे कि सारे women's को एक ही formation में बराबर चलने आना चाहिए उनकी हाइड भी उन सबकी हाइड भी सेम रहनी चाहिए और उनके कपड़े भी सेम होने चाहिए यहां तक कि उनके hairstyle भी सेम होने चाहिए अगला है driving is not allowed for most नौर्थ कोरिया में खुद की कार लेना बहुत ही मुश्किल है वह बहुत ही खास लोगों के लिए परमिशन है जो खुद के गाड़ी ले सकते हैं वहाँ पे करीब 1000 में से 10 लोगी सिर्फ कार ले सकते हैं और अगर आप बाकी देशों में देखें तो कार्स की मातरा हद से जादा है